Hello and welcome to our YouTube channel Iqbal sir academy. I hope you guys are fine. यहाँ पे आपके लिए लेकर आ चुका हूँ मैं JKPSI 13 दिसंबर एग्ज़ाम एनालिसिस जो इवनिंग में शिफ्ट हुआ है वो ख़त्म हो चुका है। स्टूडेंट्स की तरफ से हमारे पास जो क्वेश्चंस आ चुके हैं उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। कौन से क्वेश्चंस पूछे गए jkssb की तरफ से और किन टॉपिक्स पर ज़्यादा फोकस किया गया है आज के शिफ्ट में। जहाँ जहाँ तक बच्चों से सुना है कि जो आज का शिफ्ट है वो बहुत डिफ़िकल्ट था। जैसे जैसे शिफ्ट होते जा रहे हैं वैसे वैसे डिफ़िकल्टी जो है एग्ज़ाम की वो बहुत ज़्यादा है। तो स्टूडेंट्स को चाहिए वो ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड वर्क करें। लेकिन आपके लिए फ़ायदेमंद भी है कि, कि जितना आपका डिफ़िकल्ट शिफ्ट होगा उतना आप जो है आपकी जो है रैंकिंग जो है जो आपके मार्क्स है वो बढ़ते चले जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज के हम इस सेशन को कि कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सारा कुछ आज हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बस आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, so you guys don't miss a single update. और आ, वीडियो को भी लाइक कर दे, शेयर कर दे और अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। और अगर आप हमारे whatsapp group और Telegram group ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स प्रोवाइड कर दी जाए, आप वहां से डायरेक्टली वहां से हमारे whatsapp group and Telegram group join कर सकते हैं। सीधे चलते आपको दिखाते हैं आज के क्वेश्चंस कौन से हैं, कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। सो गाइज <clears throat> यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे JKPSI Evening Shift 13 दिसंबर 2022 question asked. Red panda festival जो है वो कब मनाया जाता है उस या वो कब होता है उसके बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। एलोरा जो है केवल इसके बारे में आपसे पूछा गया था। नीति आयोग पे भी एक क्वेश्चन आया था। ग्रैमी अवार्ड के बारे में आपसे पूछा गया था। उसके बाद हम बात करेंगे करंट अफेयर 2018 और 2019 में आपको ज़्यादा क्वेश्चन आए थे। ये आपको याद रखना है आज के शिफ्ट में करंट अफेयर 2018 और 2019 जो 7 और 8 दिसंबर में जो शिफ्ट हुए थे उनमें आपको ज़्यादा 2020 और 2021 उनसे आपसे क्या करंट अफेयर पूछे गए थे। लेकिन इस शिफ्ट में 2018 और 2019 से ज़्यादा करंट अफेयर पूछे गए थे। और स्टूडेंट से यही सुना है कि जो करंट अफेयर था वो बहुत ही डिफ़िकल्ट था आज के शिफ्ट में। उसके बाद हम बात करेंगे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, उन उस पर एक क्वेश्चन आया था। ओजोन डे कब होता है या कब मनाया जाता है, ऐसा ही क्वेश्चन था, उस पर एक क्वेश्चन आया था। केरीवास लैंड जो है वो कहाँ है, उसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था। बैटल ऑफ तेरेन, उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। इनप्रेमेबल इक्वालिटी मीनिंग मीनिंग बतानी थी उसकी, उसके बारे में एक क्वेश्चन आया था। सेक्शन 88 जो जे एंड के ऑर्गेनाइजेशन एक्ट का है उससे उससे आपके से वो एक क्वेश्चन आया था। नंबर ऑफ सीट्स जो है आ, वो कितनी होती है J and K and Ladakh combine में कितनी नंबर ऑफ सीट्स होती है, इस पर एक क्वेश्चन आया था। M S office screenshot edit किस तरह करते हैं उससे आपसे एक क्वेश्चन आया था। व्यू इंसर्ट पेज आउट जो है, पेज आउट में जो इंसर्ट बटन है वो कैसे हम फिर उसको व्यू करते हैं, उससे आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पे जिस स्टूडेंट ने मुझे ये भेजा है तो उसने यहाँ पे लिखा है डिफ़िकल्ट शिफ्ट, क्योंकि उसके लिए बहुत डिफ़िकल्ट था ये। तो उसके बाद हम बात करेंगे डाटा टैब शॉर्टकट की, आ, उसके बारे में आपसे पूछना, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पॉजिटिव माइंड के साथ अपना जो है एग्ज़ाम देने के लिए जाए। अगर आपने मेहनत की होगी तो आपका जो डिफ़िकल्ट सेशन है वो आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि जिनका डिफ़िकल्ट जो है शिफ्ट है उनके लिए फ़ायदेमंद किस तरह है कि आपको पता है कि उनके जो है ज़्यादा मार्क्स बढ़ेंगे। अगर किसी ने लगभग मेरे ख्याल से अगर किसी ने 40 या 50 तक क्वेश्चंस जो है करेक्ट क्वेश्चंस किए हैं तो उसका जो स्कोर है वो 90 से अबो चले चला जाएगा। मतलब ये है, मतलब ये जो शिफ्ट है इस तरह से मतलब जो है शिफ्ट जो जिनका डिफ़िकल्ट होता है उनका जो है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन उस तरह से होती है। उसके बाद हम बात करेंगे volcano which makes noise on eruption, इसके ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। नॉन रिन्यूएबल ऑफ एनर्जी इसके उसके टॉपिक पे क्वेश्चन आया था। फुल फॉर्म ऑफ यहाँ पे वाईफाई पूछा गया था, उसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था। प्रॉफिट एंड लॉस के ऊपर क्वेश्चन आया था। पाई चार्ट आपको बनाना था, वैसे वहाँ पे बना हुआ था तो उसके ऊपर एक क्वेश्चन आया था। वॉवेल के बारे में आपसे पूछा गया था। मोहम्मद गोरी जो है उससे पूछा गया था वो क्या है, मतलब कहाँ का है, ऐसे कुछ होगा। सितंबर जो है ओजोन डे कब मनाया जाता है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है सितंबर में मनाया जाता है, वहाँ पे आपको करेक्ट ऑप्शन सितंबर ही लिखना था। सेक्शन 88, 69 या 59 आर्टिकल के ऊपर पूछा गया था आपसे। किसान क्रेडिट कार्ड इशू वो कब किए गए थे, उस डेट उसको उसका बताना था। स्कीम से भी एक दो क्वेश्चन आए थे। फर्स्ट राउंड टेबल जो है पर्सन, उसमें कौन फर्स्ट राउंड टेबल पर्सन जो है वो जिसने जो वहाँ पे पर्सन प्रेजेंट नहीं था तो उसका जो राइट आंसर वो था गांधी जी, उसमें वो फर्स्ट राउंड टेबल में वो प्रेजेंट नहीं था, not present in the first round table. Ghori and Prithviraj के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद हम बात करेंगे इलोरा, इलोरा केव जो है वो शायद उसी के बारे में पूछा था, कहाँ है और किस स्टेट में है उसे पूछा गया था। प्रिंसली स्टेट कौन सी है आपके इंडिया की, उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। हाइड्रेटेड साल्ट किस फॉर्म में होता है, दादा भाई नौरोजी के बारे में आपसे पूछा गया था। किस लीडर ने दो राउंड टेबल अटेंड नहीं की थी, तो ये दोबारा से वही आ गया गांधी जी। डेमोक्रेसी के दो क्वेश्चंस आए थे। वल्चर जो है उसका रिजर्व कुछ ऐसा आया था, वो कहाँ पे हो, कहाँ पे है या किस स्टेट में है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आया था। लार्ज इन्वेस्टमेंट 2019-2020 किस स्टेट में किया गया था सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, तो कर्नाटका उसका राइट आंसर था। सेक्रेड जो है ग्रुप वो क्या होता है, मतलब उसके बारे में एक क्वेश्चन आया था। और ओपन डाटा टैब उसके बारे में भी आपसे क्वेश्चंस पूछे गए पूछे गए थे। अब यहाँ पे बात करेंगे मैथ और रीजनिंग के। मैथ और रीजनिंग के जो क्वेश्चन है वो किसी स्टूडेंट ने मेरे साथ शेयर नहीं किए या उन्होंने उनको याद नहीं रहे तो वो हम कल डिस्कस करेंगे या आपको मैं टेलीग्राम पे वो क्वेश्चंस एक पीडीएफ की शक्ल में वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँगा। इसका जो पीडीएफ है वो अभी आपको टेलीग्राम, मेरी Telegram channel Iqbal sir academy पे अवेलेबल कर दिया जाएगा। गाइज़ अगर कोई यहाँ पे पहली बार विज़िट कर रहा है तो प्लीज़ हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दे एंड Telegram group अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं या whatsapp group अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दोनों की लिंक्स मिल जाएगी, आप वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं, जिस पर आपको बहुत सारा मटेरियल और पीडीएफ्स वगैरह नोटिफिकेशंस अपडेट्स मिलते रहते हैं। Thank you and take care.